सो, दोस्तों यहाँ पे देखेंगे आप तो मेरी गाड़ी की जो है इस चल रही है गाड़ी यहाँ पे और स्पीड नहीं दिख रही है कि इस कितनी स्पीड में चल रही है गाड़ी इसका पता नहीं चल पा रहा है और इसकी स्पीड जो है वो डाउन है स्पीड की सुई। तो ये किस वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है ये आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ और कैसे प्रॉब्लम आ रही है। तो hey guys, welcome back to my YouTube channel Nautiyal Ji vlogs. तो दोस्तों जैसे कि आप ही आपने देखा कि गाड़ी की स्पीड नहीं बता रहा है tata nano की, तो ये जो प्रॉब्लम आ रही है ये आ रही है स्पीडोमीटर की वजह से। ये प्रॉब्लम कैसे आ रही है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। स्पीड जब भी मैं गाड़ी को जो है साठ से सत्तर की स्पीड पे लेके जा रहा हूँ तो उस टाइम पे क्या हो रहा है, एक इंजन की तरफ से साउंड आ रहा है बटाक दिन से और उसके बाद जो है गाड़ी झटके देते हुए ऐसा हो रहा है जैसे कि गाड़ी बंद होने वाली हो। और उसके बाद क्या है, एक्सीलेटर जैसे मैं डाउन कर रहा हूँ, मतलब एक्सीलेटर कम कर रहा हूँ, स्पीड कम कर रहा हूँ, तो उसके बाद वो नॉर्मल हो जा रही है। और फिर एक्सीलेटर जब तेज़ कर रहा हूँ फिर दोबारा से वही प्रॉब्लम आ रही है कि झटका दे के गाड़ी बंद होने को हो रही है। तो इसकी जो वजह है वो है ये speedometer sensor, जो कि ये मेरे हाथ में है। speedometer sensor मैंने मंगा लिया, speedometer sensor ख़राब हो चुका है इसका और ये प्रॉब्लम कंटिन्यू नहीं आ रही है, कभी कभी आ रही है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं तो यहाँ पे अब ये ठीक हो चुकी है और गाड़ी की स्पीड जो है अभी तीस की स्पीड में मैं चल रहा हूँ। तो ये प्रॉब्लम कभी कभी आ रही है और कभी कभी मैं ही ये सारी की सारी प्रॉब्लम हो रही है मेरे साथ। तो इस speedometer sensor के ख़राब होने की वजह से क्या क्या चीज़ की प्रॉब्लम आती है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। जब भी आपकी गाड़ी का speedometer sensor काम करना बंद कर देता है तो क्या होता है कि गाड़ी की जो स्पीड होती है वो ई सी एम को पता नहीं चलती कि गाड़ी कितनी स्पीड में चल रही है। तो मास एयर फ्लो सेंसर भी काम करना बंद कर देता है, वो फिर इंजन में कितनी एयर देनी है उसको भी पता नहीं चलता, वो अपनी मर्ज़ी से एयर ज़्यादा देने लग जाता है, कम देने लग जाता है। उसकी वजह से क्या होता है कि माइलेज ख़राब हो जाता है, पिकअप में प्रॉब्लम आती है और भी बहुत सारी प्रॉब्लम आती है। तो इसका कैसे पता चला मुझे, तो मैंने यहाँ पे इसका जैसे ये प्रॉब्लम आई थी उसके बाद ये छोटा सा स्कैनर होता है, मिनी स्कैनर, तो इससे पता करा तो पी जीरो पाँच सौ एक ये speedometer sensor का कोड होता है। ये कोड दिखा रहा है जिससे मुझे पता चला कि speedometer sensor ख़राब है। तो speedometer sensor जो लगा होता है वो लगा होता है गियर बॉक्स के ऊपर, दस नंबर का बोल्ट इसमें लगा हुआ है और साथ में अभी मैं आपको दिखाता हूँ, दस नंबर का बोल्ट तो मैंने खोल लिया है, इसको कैसे खोलते हैं ये भी मैं आपको बता देता हूँ। तो जो दस नंबर का बोल्ट लगा हुआ था वो तो मैंने खोल लिया है और इसका जो कपलर लगा हुआ है पहले देखिए यहाँ से इस तरीके से इसे ऊपर को खोल के उठाना है तो ये आसानी से बाहर आ जाता है। अब जब हम इसको बाहर निकाल लेते हैं तो उसके बाद जब इसका ये कपलर है, इस कपलर को खोलने के लिए हमें इसका लॉक दबाना होता है, जो कि इस कनेक्टर का लॉक यहाँ ऊपर लगा होता है कपलर का। इस कपलर को इस तरीके से दबाना है और खींच देना है तो ये आराम से इसका कनेक्टर निकल जाएगा और सेंसर हमारा ऊपर को आ जाएगा। तो दोस्तों ये सेंसर है कुछ इस तरीके से और इसमें यहाँ पे मैग्नेट लगा होता है जिससे कि पता चलता है कि ये जो स्पीड है वो इस ई को बताता है और आगे मीटर में भी बताता है कि कितनी स्पीड में है। तो ये नया speedometer sensor मैंने मंगा लिया था, ये कितने का है क्या है मैं बताता हूँ आपको। तो ये सेंसर है चार सौ तिरपन रुपये का, जो कि मैंने बोर्ड से मंगाया था। और जब भी आप कोई भी सामान मंगाते हैं तो उसको सबसे पहले चेक करें कि वो सही है, डैमेज तो नहीं है या चेंज तो नहीं है प्रोडक्ट। तो उसके लिए आपको उसको हमेशा कंपेयर करके देखना होता है और डैमेज को भी देखना होता है कि डैमेज तो नहीं है। तो दोस्तों इसी की वजह से मेरी गाड़ी में बहुत सारी प्रॉब्लम आ रही थी, जैसे कि माइलेज कम हो जाना, पिकअप नहीं आता था और ऊपर से ये झटके भी देती थी, मतलब मिसिंग भी मारती थी। तो ये किस तरीके से फिट होता है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। तो जैसे हमने निकाला था उसी तरीके से इसको लगाएंगे, दस नंबर का बोल्ट लगाएंगे। पहले सबसे पहले तो इसको बिठाएंगे, अगर ये सही से तरीके से बैठे ना तो थोड़ा तेज़ी से प्रेस करके इसको दबाना है, क्योंकि इसकी नई ये वो ओरिंग होती है उसमें प्रॉब्लम आती है, तो उसमें ऑयल लगा के फिर इसको थोड़ा तेज़ी से दबा के इसको बिठा दे आराम से, और फिर उसके ऊपर से कपलर जो है इसका वो कपलर भी बिठा दें। और इसका जो दस नंबर का बोल्ट होता है इस तरीके का, इसका दस नंबर के बोल्ट को भी इसमें फिट कर देना हमें और टाइट कर देना, जिससे कि इसकी ये फिटिंग अच्छी तरीके से प्रॉपर हो जाएगी। और जैसे ये प्रॉपर फिटिंग हो जाती है उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ गाड़ी को चला के। पहले मैं गाड़ी चलाऊँगा काफ़ी टाइम तक, उसके बाद ही आपको बताऊँगा कि प्रॉब्लम सॉल्व हुई है या नहीं हुई है। और जब भी किसी भी सेंसर को हम चेंज करते हैं तो सबसे पहले उसमें वोल्टेज चेक करते हैं उसके कपलर में कि वोल्टेज आ रही है या नहीं। कहीं पर चलना हम सेंसर चेंज कर दें और उसके बाद उसकी वोल्टेज ना आ रही हो, उसमें और भी प्रॉब्लम हो। तो दोस्तों अब मैं बताता हूँ आपको ये मुझे प्रोडक्ट कितने का पड़ा है। चार सौ तिरपन का तो सिर्फ उसमें प्राइस दिख रहा था, बट जो ये प्रोडक्ट आया है ये आया है चार सौ उनतालीस रुपये का मेरे पास, जिसमें कि डिलीवरी चार्ज भी लगा है। ये आया है बोडमो से, तो जैसे कि ये डिस्काउंट डिस्काउंट रख के इतने का मुझे मिला है। तो दोस्तों अब मैंने गाड़ी को कम से कम दो घंटे करीब हो गया मुझे चलाते हुए, मैंने इसको तीस से चालीस किलोमीटर चला लिया है, ट्रैफिक में भी और लंबे में भी, साठ सत्तर की स्पीड में भी, हर तरीके से चला के देख लिया है। गाड़ी की जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो चुकी है, अब प्रॉब्लम वैसी वाली नहीं आ रही है। तो काफ़ी टाइम से मैं गाड़ी चला रहा था और ये सारी चीज़ें मैंने फेस करी, उसके बाद अब गाड़ी बिल्कुल ओके हो चुकी है। आपको ये जानकारी कैसी लगी, ये वीडियो कैसी लगी, प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें एंड सब्सक्राइब।